इकाई 3 दोस्तों आपके 10 नंबर का यूनिट है आपका पूरा, और इसका नाम है बाल विकास के परिप्रेक्ष्य पे। इसके सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर 1 पर। क्वेश्चन नंबर 1 है, बाल विकास की कोई परिभाषा दीजिए। हरलोग के अनुसार बाल विकास की परिभाषा है, बाल विकास बड़े होने तक सीमित नहीं है, वस्तुतः यह तो व्यवस्थित एवं समानुगत प्रगतिशील क्रम है। व्यवस्थित और समानुपाती प्रगतिशील क्रम है। क्वेश्चन नंबर 2 है, बाल विकास की अवधारणा में प्रगतिशील से क्या अभिप्राय है? इसका राइट आंसर है, बाल विकास की अवधारणा में प्रगतिशील से अभिप्राय विकास के अंतर्गत परिवर्तनों की दिशा उन्मुख होती है। प्रश्न नंबर 3 है, बाल विकास की अवधारणा में क्रमबद्ध पद को समझाइए। 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है, इस बार आने के पूरे पूरे चांसेस इस क्वेश्चन के बनते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा, विकास को स्पष्ट करने के लिए 3 पदों का महत्व है। विकास को स्पष्ट करने के लिए 3 पदों का महत्व है, प्रगतिशील, क्रमबद्ध और सुसंबद्ध। इनमें से क्रमबद्ध का तात्पर्य विकास की क्रिया क्रमवार अर्थात कोई विशेष परिवर्तन एक निश्चित परिवर्तन के बाद गठित होता है। जैसे विकास के क्रम में बच्चों पहले पेट के बल घिसकना सीखता है, फिर बैठना सीखता है, फिर खड़ा होना सीखता है और फिर चलना सीखता है। इस तरह इन क्रियाओं का क्रम निश्चित होता है। सभी जो क्रियाएं होती है वो निश्चित क्रम में होती है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर 4, बाल विकास की अवधारणा में सुसंबद्ध से क्या तात्पर्य है? इसका राइट आंसर जो है वो बाल विकास की अवधारणा में सुसंबद्ध से तात्पर्य है विकास के क्रम में होने वाले परिवर्तनों में सुसंबद्धता देखी जाती है, क्रमबद्धता देखी जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न नंबर, बच्चे कौन से कौशल सीखते हैं? बच्चे कैसे कौशल सीखते हैं? तो बच्चे वही कौशल सीखते हैं जो उनके जीवन यापन में सहायक होते हैं, जीवन को यापन करने में उनकी मदद करते हैं। अगला प्रश्न है वेरी इंपॉर्टेंट, बीजावस्था कितनी अवधि तक होती है? तो गर्भाधान के 2 सप्ताह की होती है। अगला प्रश्न है, गर्भकालीन अवस्था में बच्चों के शरीर के कौन से अंग कार्यारंभ कर देते हैं? बच्चा जब गर्भ में होता है तो उसके कौन-कौन से अंग हैं वो कार्य करना आरंभ कर देते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा हृदय, फेफड़े, नाड़ीमंड आदि कार्य करना प्रारंभ कर देते हैं। वयसंधि से क्या अभिप्राय है? वयसंधि बाल्यावस्था और किशोर अवस्था को मिलाने वाली सेतु की तरह कार्य करती है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, इस बार आने के पूरे चांसेस हैं इसके, टीनेज किसे कहा जाता है?
उन्नीस, तेरह से उन्नीस वर्ष की आयु अवधि के पश्चात विद्वानों ने टीनेज का नाम दिया है। अगला प्रश्न है, बाल विकास की मुख्य अवस्थाओं का वर्गीकरण करना है। बाल विकास की मुख्य अवस्थाएं गर्भकालीन अवस्था, शैशवावस्था, बचपनावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, वृद्धावस्था, प्रौढ़ावस्था और मध्यावस्था। दोस्तों ये सारी अवस्थाएं आपको अच्छी तरह से याद कर लेनी है और इन, इनके बारे में भी आपको अच्छे से देखना है। अपनी बुक से आप इनका पूरी डिटेल में पढ़ें। अभी इससे वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो आप शॉर्ट में समझें और अपने बुक में इसको ज़रूर देखें, सारे आप टॉपिक्स को देखें। इनका भी एक प्रॉपर क्वेश्चन बन सकता है कि शैशवावस्था क्या होती है, गर्भकालीन अवस्था के बारे में समझाइए, किशोर अवस्था के बारे में समझाइए, तो ऐसा भी क्वेश्चन आपके बन सकता है, तो आप इसे भी थोड़ा ध्यान से देख लें। अगला जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, पारिस्थितिकी किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा वह भौतिकी वातावरण पर्यावरण जिसमें व्यक्ति जीवन यापन करता है पारिस्थितिकी कहलाती है। भौतिक वातावरण या पर्यावरण जो जीवन यापन में सहायता प्रदान करता है वह पारिस्थितिकी कहलाता है। अगला प्रश्न है, प्रारंभिक अनु एवं परवर्ती अनुभवों का एक एक उदाहरण देकर समझाना है। प्रारंभिक अनुभव एक पगडंडी की तरह होता है और परवर्ती अनुभव एक नदी की तरह होता है। अगला प्रश्न है, बच्चों की शारीरिक क्रियाओं के विकास के क्रम में किन निश्चित क्रमों का पालन होता है? तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों की शारीरिक क्रियाओं के विकास के क्रम में दो निश्चित क्रमों का पालन होता है, मस्तादमुखी क्रम सिर से पैर की ओर एवं निकट दूर क्रम। अगला प्रश्न दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट, शारीरिक विकास से क्या आशय है? और अथवा में होगा व्यवस्थित व्यक्तित्व के विकास में शारीरिक विकास का क्या महत्व है और शारीरिक विकास से क्या आशय है, ऐसा भी आपके क्वेश्चन बन सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे आप थोड़ा ध्यान से देखें। इसका राइट आंसर होगा शारीरिक विकास आशय आयु के अनुसार शारीरिक स्थिति, शारीरिक आकार, शारीरिक अनुपात, हड्डियों, मांसपेशियों, दांत, तंत्रिका तंत्र तथा शारीरिक गठन में होने वाले अंतर विकास से है। बच्चों में शारीरिक विकास सदैव समान गति से नहीं होता, कभी तेज तो कभी मंद होता है। बच्चों में शारीरिक विकास का सबसे व्यवहार पर गुणात्मक एवं मात्रात्मक प्रभाव पड़ता है। शारीरिक विकास न केवल बच्चे का दूसरों के प्रति बल्कि स्वयं के प्रति भी व्यवहार को प्रभावित करता है। यह बात महत्वपूर्ण है कि अन्य व्यक्तियों द्वारा बच्चे के शारीरिक विकास के आधार पर उसके व्यक्तित्व का अनुमान लगाया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, सामाजिक विकास से क्या तात्पर्य है? सामाजिक विकास का क्या अर्थ होता है?
तो इसका राइट आंसर होगा सामाजिक विकास। मानव एक सामाजिक प्राणी है। जन्मोपरांत शिशु का शारीरिक एवं मानसिक विकास उत्तरोत्तर होता रहता है। माता पिता, भाई बहन, संगी साथियों एवं सामाजिक संस्थाओं के प्रभाव से उसका सामाजिकरण होता है, जिसके फलस्वरूप उसका सामाजिक विकास होता है। यह विकास स्थायी होकर समय पर परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तित होता रहता है। इस प्रकार सामाजिक विकास का अभिप्राय समाज में प्राप्त किए जाने वाले अनुभवों के अनुरूप बच्चों में होने वाले विकास से है। अगला प्रश्न दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये प्रश्न अब की बार हंड्रेड परसेंट दोस्तों आने वाला है, तो इसे आप थोड़ा सा सीरियसली देखें। मोबाइल फ़ोन का बच्चों के व्यक्तित्व पर क्या प्रभाव पड़ता है? मोबाइल फ़ोन के अत्यधिक प्रयोग से बच्चों पर क्या नकारात्मक प्रभाव डाला, विवेचना करना है। आपको इसमें फ़ायदे भी लिखने हैं कि मोबाइल से क्या क्या फ़ायदे हो रहे हैं बच्चों को और क्या क्या नुकसान हो रहे हैं। तो ये क्वेश्चन दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, क्योंकि डिजिटल जो मार्केटिंग है वो काफ़ी बढ़ रही है, डिजिटल हो रही है दुनिया, तो उसके काफ़ी फ़ायदे भी हैं और काफ़ी नुकसान भी है। तो ये क्वेश्चन आपके वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इसका राइट आंसर होगा मोबाइल फ़ोन का उपयोग करने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। कुछ समय पूर्व मोबाइल फ़ोन का उपयोग केवल बातचीत करने या शब्द संदेश भेजने के लिए किया जाता था, परंतु आजकल के समय में मोबाइल फ़ोन के स्थान पर स्मार्टफोन का चलन हो गया है। मोबाइल फ़ोन आज के समय में शहर ही नहीं ग्रामीण क्षेत्र में भी युवाओं और बुजुर्गों के जीवन का अभिन्न अंग बन चुका है। आजकल बच्चों के हाथों में सुबह से लेकर रात तक घर हो या बाहर, पैदल चल रहे हो या बाइक पर मोबाइल ही नजर आता है। पैसा और समय की चिंता किए बिना ये लोग मोबाइल का उपयोग गेम खेलने, इंटरनेट चलाने, सोशल नेटवर्किंग साइट्स का उपयोग करने, संगीत सुनने और फिल्म देखने के लिए करते हैं। आज मोबाइल बच्चों का स्टाइल और स्टेटस सिंबल बन गया है। अगला जो प्रश्न दोस्तों 2016 में आया क्वेश्चन है ये, बाल बालक के विकास में अनुवांशिकता का एवं परिवेश के प्रभाव को समझाना है। तो पहले देखते हैं अनुवांशिकता का। बच्चे, प्रत्येक बच्चा कुछ जन्मजात गुणों को लेकर पैदा होता है। दूसरे बच्चों में अनुवांशिकता हमें क्षमताएं देती है। इसी से बच्चे के रंग, रूप, आकार, बुद्धि आदि विशेषताएं प्राप्त होती है। बच्चों में जन्म से ही कुछ क्षमताएं होती है जो उन्हें भाषा सीखने में मदद मिलती है। अतः आनुवांशिकता व्यक्ति में माता-पिता से प्राप्त विशेषताओं की उसके व्यक्तित्व में एवं व्यवहार में भूमिका या योगदान है। दूसरा है परिवेश। बालक में परिवेश, पालन पोषण के तरीके, प्रेमपूर्ण रिश्ते, आहार, परिवार, स्कूल, मित्र, स्वास्थ्य की देखभाल आदि ही समस्त नए प्रकार के सीखे गए व्यवहार, क्रियाओं और कौशलों के लिए उत्तरदायी होता है। भाषा, आदतें, रुचियां, परंपराएं, कौशलों एवं अन्य योग्यताओं का विकास परिवेश से ही होता है। निष्कर्ष निकालते हैं इसका। वास्तव में देखा जाए तो आनुवांशिकता एवं परिवेश दोनों ही परस्पर एक दूसरे के पूरक हैं। दोनों का महत्व सापेक्षिक है।
बच्चों के व्यक्तित्व के विकास में वंश परंपरा एवं परिवेश दोनों का सहयोग होता है। वंशानुक्रम, आनुवंशिकता एवं वातावरण परिवेश का संबंध बीज और धरती के समान है। यदि बीज खराब और धरती अच्छी हो या धरती खराब या बीज अच्छा हो तो उत्तम खेती असंभव है। अच्छी पैदावार के लिए दोनों का उत्तम होना अनिवार्य है। अब देखते हैं किशोर अवस्था की प्रमुख विशेषताएं। ये क्वेश्चन भी दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट, आपको और भी जो अवस्थाएं हैं उनके भी विशेषताएं, गुण और उनके जो कार्य की अवधि है वो सभी आपको याद कर लेनी है। हम यहाँ एक ही देख रहे हैं। तो किशोर अवस्था की प्रमुख विशेषताएं कौन सी है? किशोर अवस्था बीस, बारह से बीस वर्ष की अवस्था होती है। इसकी पहली विशेषता है बालक विकास में अवस्था महत्वपूर्ण है। दूसरा है यह अवस्था यौवनारंभ की अवस्था भी कहलाती है, इसे वय संधि काल भी कहा जाता है। तीसरा जो विशेषता है यह अवस्था बाल्यावस्था की अंतिम अवस्था होती है। चौथी विशेषता है बालक कल्पना दिवास्वप्न की स्थिति में रहते हैं। पांचवी अवस्था है शारीरिक विकास तेजी से होता है, जैसे लड़कियों में वक्षस्थल का विकास, लड़कों में आवाज़ का भारी होना। छठी विशेषता है अमूर्त चिंतन करने लगते हैं। सातवीं विशेषता है समूह के प्रति निष्ठा और गर्व की भावनाएं प्रबल हो जाती है। और आठवां है अपनी पहचान को खोजते हैं। तो दोस्तों ये थे सारे जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो इस यूनिट से बनने वाले हैं। दस नंबर का यूनिट है, दस नंबर में इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें। और आपको अगर किसी भी पर्सन में कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।